राम राम दोस्तों, आज का क्वेश्चन है root under x minus sixteen is equal to root under x minus four. हम लोगों को x find करना है, तो चलिए सॉल्यूशन शुरू करते हैं। सबसे पहले जो दिया गया इक्वेशन है इसको हम लोग लिख लेंगे, root under x minus sixteen is equal to root under x minus four. अब हम लोग इक्वेशन का दोनों साइड कर देंगे स्क्वायर। ये स्क्वायर से ये स्क्वायर रूट हम लोग काट सकते हैं, तो हमारे पास बचेगा x minus sixteen is equal to, इस साइड हम लोग a माइनस बी का होल स्क्वायर का यूज करेंगे, तो a माइनस बी का होल स्क्वायर होता है a स्क्वायर, तो a की जगह पे रूट अंडर x है तो रूट अंडर x का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, तो b की जगह पे फोर है तो फोर का square minus two a b, तो two into root under x into four. अब हम लोग इसको फर्दर लिख सकते हैं x minus sixteen is equal to, ये स्क्वायर से ये स्क्वायर रूट हम लोग काट सकते हैं, तो हमारे पास बचेगा x प्लस फोर का स्क्वायर करेंगे तो आएगा सिक्सटीन माइनस टू फोर जा एट, तो एट रूट अंडर x। अब इस x को हम लोग इस साइड शिफ्ट करेंगे और इस सिक्सटीन को हम लोग इस साइड शिफ्ट करेंगे, तो x, इस x को जब इस साइड हम लोग लेके आएंगे तो प्लस का x बन जाएगा माइनस का x is equal to ये वाला सिक्सटीन प्लस का, और ये माइनस का सिक्सटीन को जब हम लोग मूव करेंगे तो ये भी बन जाएगा प्लस का sixteen minus eight root under x. Further ये x और ये x कट सकता है, ये प्लस का x और ये माइनस का x, तो यहां पे हो जाएगा zero is equal to sixteen plus sixteen thirty two minus eight root under x. अब एट रूट अंडर एक्स को हम लोग इस साइड लेके आ जाएंगे, तो minus eight root under x का जब साइड चेंज होगा तो ये बन जाएगा प्लस का eight root under x is equal to thirty two. इस एट से इस थर्टी टू को हम लोग काट सकते हैं फोर टाइम्स में, तो हमारे पास बचेगा root under x is equal to four. Equation का दोनों साइड हम लोग कर देंगे स्क्वायर, तो ये स्क्वायर से ये स्क्वायर रूट कट जाएगा, हमारे पास बचेगा x is equal to four का स्क्वायर जो कि होता है सिक्सटीन। यही हमारे पास आंसर होगा।